नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का। कितने बैंक अकाउंट होना चाहिए एक व्यक्ति के पास, वो चाहे वो एक स्टूडेंट हो, चाहे एक नौकरी कर रहे हो, चाहे कोई दूसरे काम कर रहे हो, तो इसके ऊपर थोड़ा बहुत डिस्कस करेंगे आज हम। एक स्टूडेंट, सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ, शॉर्ट में बता देता हूँ, शॉर्ट में जो कि जानना चाहते हैं बस कितना होना चाहिए। एक स्टूडेंट के लिए कम से कम आज की डेट में दो अकाउंट होनी चाहिए, ठीक है। क्यों मैं बताऊंगा अलग से। अगर आप नौकरी कर रहे हो तो तीन अकाउंट रख लो, मैक्स टू मैक्स आप जितना भी चाहो वो आपका रिक्वायरमेंट के हिसाब से, लेकिन तीन अकाउंट होना मतलब हो, होगा तो अच्छा हो जाता है, मतलब ट्रांजैक्शन वगैरह करने में और आपका जो है सैलरी वगैरह मैनेज करने में। और अगर आप दूसरा कुछ भी काम कर रहे हो, जैसे कि म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टिंग हो गया या फिर कोई शेयर वगैरह में इन्वेस्टिंग हो गया, तो उसके लिए एक अलग अकाउंट रख भी सकते हो या फिर पिछले वाला पुराना कोई एक अकाउंट से भी उसका काम चला सकते हो। तो मोटा मोटी तौर पे देखा जाए तो स्टूडेंट के लिए, आप अगर स्टूडेंट हो, बिलो एटीन एज पे हो, अगर बिलो एटीन एज पे हो उसके लिए भी मैं बताऊंगा। आप बोलोगे तो माइनर होगा, नहीं ऐसा नहीं है, एक और भी अकाउंट ओपन होता है। तो दो अकाउंट हो गया स्टूडेंट के लिए, अगर काम वगैरह कर रहे हो तो आपके लिए तीन अकाउंट सही रहता है। तो अब आ जाते हैं स्टूडेंट से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो एक पेमेंट बैंक का अकाउंट हर किसी के पास होना चाहिए, चाहे वो स्टूडेंट हो, चाहे वो नौकरी कर रहे हो या फिर कुछ भी कर रहे हो। पेमेंट बैंक क्योंकि उनका सर्वर थोड़ा मतलब अच्छा रहता है, पब्लिक सेक्टर बैंक बोल लो, मतलब दूसरा कोई भी बैंक से कंपेयर किया जाए तो पेमेंट बैंक एक आपके पास तो होना ही चाहिए। अब आज के डेट में देखा जाए, स्टूडेंट के लिए मैं बात करूं या फिर कोई भी पर्सन के लिए, आज के डेट में पेटीएम तो बंद हो चुका है। आप, आपके पास ऑप्शन पर आ रहा है एयरटेल पेमेंट बैंक का है जो कि बहुत पॉपुलर है, उसके बाद और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है जो कि बहुत मतलब काम आने वाला है स्टूडेंट के लिए, तो बहुत काम आने वाला है इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, क्योंकि मैं खुद पोस्ट ऑफिस के नौकरी करता हूँ तो उसके लिए मैं ज़्यादा जानकारी दे सकता हूँ आपको। और तीसरा है जो आपका जियो पेमेंट बैंक है। जियो पेमेंट बैंक में अकाउंट मत खोलो अभी भी, यही सलाह दूंगा, क्योंकि क्लियरेंस वगैरह जियो फिनसर्व, जियो फाइनेंशियल का कोई भी जो स्टॉक लिस्ट है उसका कोई अनाउंस नहीं आया अभी तक, तो अभी वो ना खोलो तब भी चलेगा। या फिर payment bank, Fino payment bank भी है, वो तो बहुत ही बेकार है, बहुत चार्ज करता है, तो वो तो छोड़ ही दो। मतलब Airtel payment bank, India post payment bank, किसी भी किसी पे भी एक पे अकाउंट खोल सकते हो, लेकिन एयरटेल पेमेंट बैंक का अठारह साल के नीचे शायद नहीं होता है, मेरे को जहाँ तक लगता है, मैं ठीक से पता नहीं है, लेकिन हाँ अठारह साल के नीचे नहीं होता है। पैन कार्ड के वैसे वगैरह शायद नहीं होता होगा, और होता भी होगा, खैर चलो। और इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक पे जिसके उम्र अट्ठारह साल के नीचे है, अगर आप वीडियो देख रहे हो तो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक पे जाइए, सिर्फ और सिर्फ आधार कार्ड से और बायोमेट्रिक से भी अकाउंट ओपन हो जाएगा इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक। अगर आपको स्कूल का भी अकाउंट ओपन करना है किसी भी पर्पज से, तो भी आप इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का अकाउंट ओपन कर सकते हो। और पेमेंट करने के लिए, छोटा मोटा दुकान में पेमेंट करने के लिए हर किसी के लिए भी एक पेमेंट बैंक रहना जरूरी है, चाहे वो एयरटेल पेमेंट बैंक ओपन करो या फिर India post payment bank open करो, ठीक है। तो नियरेस्ट पोस्ट ऑफिस पे जाइए और बोलिए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक का डिजिटल अकाउंट ओपन करना है, चाहे वो अट्ठारह साल के नीचे भी ओपन हो जाता है।
अब चलिए दूसरा बात करते हैं, एक तो हो गया आपका पेमेंट बैंक, दूसरा आपका कोई भी एक पब्लिक सेक्टर बैंक आप चॉइस कर लो जो कि आप पूरा लाइफ टाइम चलाने वाले हो, ठीक है। और वो बैंक मतलब चाहे वो नाम देख के नहीं ओपन करना है अकाउंट, ठीक है, आपके घर के बगल में एकदम एकदम वॉकिंग डिस्टेंस पे जो भी बैंक है उस पे ओपन करो। अब देखो पब्लिक सेक्टर बैंक मतलब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया हो गया, यूनियन बैंक हो गया, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया हो गया, इंडियन बैंक हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, ठीक है, ये ये सब तरह तरह के बैंक हो गया, यूको बैंक हो गया। इन इन सभी जो पब्लिक सेक्टर बैंक है इनमें अगर आपके घर के पास अगर कोई भी ब्रांच है उस पर जाके ओपन कर लो। और सबसे ज़रूरी बात, सबसे ज़रूरी बात, उस बैंक का स्टाफ का बिहेवियर अच्छा होना चाहिए। यहाँ पर स्टेट बैंक वाले तो कुत्ते बिल्ली की तरह भगाते हैं कस्टमर को। तो स्टेट बैंक चाहे वो कितना भी अच्छा स्टॉक हो जाए, मेरे को उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरे को सर्विस अच्छा नहीं मिलता स्टेट बैंक से। सबसे घटिया वो लोग मानते हैं कि हमें बेस्ट है, हमें दुनिया को चला रहा है, हमारे बैंक की सबसे बेस्ट है। तो इसके हिसाब से वो कस्टमर को ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं देते स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। हाँ, उसका बैकग्राउंड, वो जो financial system public sector bank में सबसे बड़ा बैंक है, वो सब कुछ हो सकता है, लेकिन सर्विस पब्लिक को बहुत ही वाहियात सर्विस देता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और बिना बताए लोगों का इंश्योरेंस वगैरह पॉलिसी इशू कर देते, ये सब चलता रहता है स्टेट बैंक पे। तो ज़्यादातर स्टेट में होगा, ज़्यादातर जगह में स्टेट बैंक का यही चक्कर है। सबसे घटिया बैंक जो पब्लिक को सर्विस देता है वो state bank of India India में। बाकी जो भी अगर आपका बगल वाला मतलब वॉकिंग डिस्टेंस पे बैंक है उसमें आप परमानेंट अकाउंट ओपन करके रख दीजिए। तो ये तो गई दो अकाउंट के बाद। अब जो आती है सैलरी, सैलरी जो भी काम वगैरह करते हैं, म्यूचुअल फंड वगैरह ये सब करते हैं, तो उन लोगों की हो गई। तो एक सेपरेट अकाउंट ओपन कर लो, क्योंकि एक सैलरी अकाउंट होगा एक, ठीक है। तो सैलरी अकाउंट से ज़्यादा ट्रांजेक्शन मत करिए आप। सैलरी अकाउंट में ऐसे भी मतलब ज़्यादा ट्रांजेक्शन करने को नहीं बोला जाता है, सबको पता है। तो सैलरी अकाउंट पूरा अलग से रख दीजिए आपका। और जो है आपका जो पहला वाला दो अकाउंट जो कि आप एकदम इनिशियल स्टेज में ओपन किए थे, पेमेंट बैंक एंड आपका एक पब्लिक सेक्टर बैंक, ठीक है। तो इन दोनों बैंक में से किसी भी एक को आप आपका ये म्यूचुअल फंड पे इन्वेस्ट कर, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट वगैरह करने के लिए कुछ मतलब स्टॉक्स वगैरह खरीदने के लिए यहाँ पे रख सकते हो, ठीक है। ये तो गई तीन बैंक, लेकिन उस पर एक बोनस बैंक अगर आप ऐड करना चाहते हो, आपका नेसेसरी कुछ नहीं है, अगर आपका कुछ मजबूरी नहीं है कोई दूसरे और एक अकाउंट खोलने का, तो आप एक स्मॉल फाइनेंस बैंक पे अकाउंट ओपन कर सकते हो, ठीक है। और हाँ, इन सारे के सारे जो बैंक अकाउंट बता रहा हूँ ना, इनमें अकाउंट ओपन करने जब जाओगे तब आपको इंटरनेट बैंकिंग का भी टिक मार्क देना, इंटरनेट बैंकिंग चालू हो जाए, मोबाइल बैंकिंग भी चालू हो जाए, एसएमएस बैंकिंग भी चालू हो जाए, सब कुछ चालू हो जाना चाहिए। पेमेंट बैंक भी तो ऑटोमेटिक चालू रहता है, लेकिन ये जो है पब्लिक सेक्टर बैंक बोल लो या फिर कोई भी बैंक पे जो कि ऑफलाइन विजिट करके ओपन करना पड़ता है सब कुछ, तो वहाँ पे आपका शुरू में एक्टिव नहीं रहेगा, आपको एक्टिव करना है, नहीं तो आप बाद में जाके बोलोगे या फिर ये चालू नहीं है, कुछ काम अटक जाएगा, ठीक है।
तो और जो मैं एक बात बोलने वाला था, small finance bank, small finance bank क्यों बोल रहा हूँ? स्मॉल फाइनेंस बैंक सबसे पहली बात तो कुछ भी स्मॉल फाइनेंस बैंक पे अकाउंट ओपन कर लो, सब पे भी ऑनलाइन का प्रोसेस है। सबसे बेस्ट तो मैं बोलूँगा A U small finance bank का ओपन कर लो। जीरो बैलेंस का भी अकाउंट ओपन कर सकते हो, उस पर कोई लिमिटेशन नहीं है। लेकिन और एक बात, पब्लिक सेक्टर बैंक पे कभी भी जीरो बैलेंस का अकाउंट ओपन नहीं करना है, क्योंकि वहां पर रेस्ट्रिक्शन रहता है। A U small finance bank हो गया, उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस हो गया, जाना हो गया, इक्वेटस है, सब कुछ है। लेकिन मैं बोलूँगा, प्रेफर करूँगा A U small finance bank पे ही ओपन कर लीजिए, उनका कन्वीनियंट होता है, ठीक है। ज़्यादातर ऐसा नहीं है कि बाकी स्मॉल फाइनेंस बैंक का कुछ ये नहीं है, लेकिन हाँ ए you small finance bank का ऑनलाइन अकाउंट ओपन भी हो जाएगा। इनिशियल फंडिंग पाँच हज़ार का ज़रूरत पड़ती है, ठीक है, तो वो एक आप कर सकते हो, लेकिन वहाँ पे इंटरेस्ट रेट वगैरह भी अच्छे देते हैं। तो जो स्मॉल फाइनेंस बैंक का फ़ायदा ये है कि आप अगर ज़रूरत पे आपको मार्केट के बारे में कुछ पता भी नहीं है तो आप एफडी भी कर सकते हो, क्योंकि स्मॉल फाइनेंस बैंक में एफडी पे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट देता है, बहुत ज़्यादा देता है, पोस्ट ऑफिस से भी ज़्यादा देता है स्मॉल फाइनेंस बैंक पे। और वो मतलब प्रोटेक्टेड भी है, डी आई सी जी सी की तरफ से प्रोटेक्टेड भी है, जहाँ पे आपको खोने से अगर बैंक उड़ जाए तो पाँच लाख रुपए तक की इंश्योरेंस भी मिलता है आपको। तो ऐसा कोई दिक्कत वाली बात है नहीं अगर स्मॉल फाइनेंस बैंक पे भी अकाउंट ओपन करते हो तो। तो ये तो गई मतलब सारा का सारा बैंक अकाउंट वाले बात। अगर हाँ, और एक बात आती है कि कोई मजबूरी है, किसी को लोन लेना है, खैर मैं तो हमेशा लोन के अगेंस्ट ही हूँ, जितना हो सके जितना है उससे ही पेट चलाओ, लोन वगैरह मत खरीदो क्योंकि जल में फंस जाओगे, ठीक है। तो म्यूचुअल फंड से थोड़ा थोड़ा ऐसे भी स्टार्ट कर दो, जब तक जरूरत ना पड़े लोन मत लो। अगर आपके पास घर है तो बनाने की क्या जरूरत है, अगर रहने को जगह है तो शादी आ रहा है या फिर कुछ आ रहा है तो फिर से घर बनवा रहे हो, रहने का जगह है तो ठीक है। बहुत मैक्सिमम ज़्यादातर लोग कुछ इतना पैसा आ गया, आ, पूरा पैसा जुगाड़ नहीं होगा, आधा पैसा घर बनाने का आधा पैसा जुगाड़ होगा और उस पर ही मतलब घर बनाने लग जाएगा, आधा पैसा लोन लेके। अरे भाई अभी तक तो रह रहे थे, आधा पैसा तो इकट्ठा हो गया और थोड़ा एक दो तीन साल मेहनत करके जमा मतलब इकट्ठा कर लो ना, उसके बाद घर बनाओ। लोन के चक्कर में मत पड़ो, ये बहुत मतलब क्या बोलूँ, लोन को ए, एक तरीके से समाज में अच्छे तरीके से देखा जाता है, तो मैं मेरे से बहुत सारे लोगों का डिबेट भी हो सकता है। तो हाँ, लोन अकाउंट जब खोलने जाते हो तो आपको मजबूरी में उसी बैंक पे ओपन करना पड़ता है, प्राइवेट बैंक वगैरह पे ओपन करना पड़ता है। प्राइवेट बैंक का बात आ गई तो और एक बात बता दूं, प्राइवेट बैंक पे भी आप ओपन कर सकते हो, लेकिन मैं ये वीडियो ये अज्यूम करके बना रहा हूँ कि ज़्यादातर ये लोग लो, लोअर मिडिल क्लास, मिडिल क्लास लोग या फिर लोअर क्लास जो फाइनेंशियल कैटेगरी से आता है तो वो ये लोग रहते हैं, तो वो लोग प्राइवेट बैंक पे अकाउंट ओपन नहीं कर सकता और करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि प्राइवेट बैंक पर चार्जेस बहुत ज़्यादा होता है और initial funding monthly average balance भी बहुत ज़्यादा मेंटेन रखना पड़ता है, तो बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन है। तो प्राइवेट बैंक से उस प्रोस्पेक्टिव से मैं वीडियो में ये नहीं बोला, ठीक है। तो कम से कम स्टूडेंट हो तो दो अकाउंट होना चाहिए। दो अकाउंट अगर बोलोगे क्यों, क्योंकि देखो ऑनलाइन के ज़माना है, कोई भी एक बैंक पे अगर पेमेंट करने जाओगे तो वहाँ का सर्वर इशू हो सकता है, तो दूसरे बैंक से कर लेना, पेमेंट बैंक से कर लेना। अगर पेमेंट बैंक इशू चल रहा है तो दूसरे बैंक पे कर लेना, ठीक है। तो ऑल्टरनेटिव बैंक एक हमेशा रखो, चाहे आप स्टूडेंट हो या फिर कोई भी काम कर रहे हो, ऑल्टरनेटिव बैंक आप पेमेंट करने के लिए रखना चाहिए। और जो भी है म्यूचुअल फंड वगैरह पे आप इन्वेस्ट कर रहे हो तो उसमें तो मतलब अलग से अकाउंट होगा, तो मेरे हिसाब से अच्छा है। और वो कोशिश करिए म्यूचुअल फंड पे जो ऑटो पे वगैरह होता है वो कोशिश करिए डिजिटली हो, ठीक है। मैं देख रहा था, मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस होता तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में मैं मेरा अकाउंट है, तो वहाँ पे ना नेट बैंकिंग चालू नहीं हो रहा है मेरा, सब कुछ फॉर्म वगैरह भर के दे दिया, नेट बैंक नहीं, सॉरी मैं गलत बोल रहा हूँ, नेट बैंकिंग चालू हो गया, लेकिन ऑटो पे मैंडेट में जब करने जा रहा हूँ तो वहाँ पर रिजेक्ट कर दिया रहे। जब मैं हेल्पलाइन नंबर पे कॉल किया तो उसने बोला कि आपको बैंक में जाके मैंडेट देना पड़ेगा। अब देखो डिजिटल के युग का ज़माना है, बैंक में जाके मैंडेट मेरे को नहीं पसंद है, तो मैं कुछ ऑल्टरनेटिव बैंक पे, कोई मान लो एयरटेल पेमेंट बैंक हो गया, कोई और एक दूसरा बैंक अकाउंट हो गया स्मॉल फाइनेंस बैंक पे, you small finance bank पे, तो वहाँ से मैं बहुत ही आसानी से कर सकता हूँ। सबसे बेस्ट रहता है पेमेंट बैंक पे, क्योंकि पेमेंट बैंक पे बहुत बहुत आसान होता है। मानिए आप यूज़ करने जान लोगे आप तो पेमेंट बैंक से मतलब अच्छा कोई भी बैंक आपको उतना अच्छा सर्विस नहीं देता है। हाँ, लेकिन पेमेंट बैंक का लिमिट भी होता है, दो लाख का लिमिट भी रखा जाता है, दो लाख से ज़्यादा डिपॉजिट नहीं कर सकते आप पेमेंट बैंक पे, तो रिवर्स हो जाता है पैसा। तो ये सब बात के चक्कर में आपके पास एक कोई दूसरा PSU bank, small finance bank होना चाहिए। तो बस वीडियो बहुत लंबा बन चुका है, अगर आपको वीडियो पसंद आए, यहाँ तक देख रहे हो, मेरे को पता नहीं कितने लोग देखेंगे और देखे भी, देखेगा भी नहीं शायद इतने दूर तक। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो पे, तब तक के लिए बाय।